आज आपको 3D एनिमेशन की मदद से बताएंगे कि हेर ट्रांस्प्लांट कैसे किया जाता है इसके लिए सबसे पहले सिर के पिछले हिस्से के बालों को ट्रीमर की मदद से काट दिया जाता है और फिर एक डिवाइस की मदद से एक एक करके हेर फॉलिकल्स को निकाला जाता है इसके बाद गंजे हो चुके एरिया में छेत किये जाते हैं और एक एक करके हेर फॉलिकल्स को उसके अंदर डाल दिया जाता है और करीब 6 महीने के बाद टकले सर में बाल आ जाते हैं